हेलो प्रेंच दिशेस राहूल एड वालक केल दिल से स्वागत करते। वह लोग होने वला है। मैं जहां पर काम करता हूँ यानि की इसकोल में काम करता हूँ.. तो आज का दिन होगा मेरा स्कूल टोर तो यही मेरा पहला विडियो गा जहां पर में अपना फेस दिखाने वाला हो और आप छो लोग टेक रहे हो अभी तो फिलहाल मैं अभी खर में हो अभी कपरा बागिर आप पहन ले आए तो खाना खाने के पाथ नो वाजय हम स्कूल की चीज तरफ निटल जाएगा और आप लोह पूमे मेरा जो स्कूले में जहां पर काम करता हुँ तिसार काम करता हो तो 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 को तो करना चाहता हुआ और आप लोगो फ्रेंश मैने दो सल से पहली प्लेनिंग कर रहा था तो पता कि देने का सौझ रहा था तो फिलहाल तो किताब NCRT का सेट मैं ने खरिट लिया है, फोर अशा बाकी है जो स्तेंदर्ड बुक है तो पैसा मिलने के बार में खरिड लूगा तो तेरे दिरे शब किताबे में खरिड लूगा तो इस सेनल में मेरा जो स्टाडी ब्लोग है ट्रेवल ब्लोग है जो भी हो इस सेनल में में डालूँगा अगर मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो सेनल को सब्स्ट्राइब करके मेरे को सपोर्ट कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं अगर साहू तो अभी में दुसको इंटेजार कर रहा हूँ रास्ते में सामने ही है खर तो फिलाल अभी रास्ते पे हूँ तो दिस्टेंस खर से स्कूल का जो डिस्टेंस है वो खर से करीब तो ज्यादा नहीं बाइक से हम 20-60 मिनिट में पूज जाते हैं तो अभी नोवोज बसकर पस मिनिट हो गया तो फिलाल आप लोगों को टिखांगास का स्कूल का तोर तो फिलाल मैं अभी बाइक शला रहा हूँ तो इसलिए मैंने दोस्कों फिडियो करने के लिए कहा है आप गाउ का खेट तो खेट का नजारा देख सकते हैं आप लो पाहले गाइस हम पोस्ने बलाए स्कूल तो गोरिशोर में गया ताओन अभी तो यह है गोरिशोर का नजारा देख सकते हैं तो फ्रेंज फाइनली पोस्न गया स्कूल यह हमरा स्कूल तो इस तरह बाते हैं इस तरह बाते हैं और आप लोग देख सकते हैं स्कूल का नाजारा अभी में आप लोगों को हमारा जो स्ताफ रूम है स्ताफ रूम को थो राशा दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ तो यह है हमारा स्ताफ रूम तो इधर हम लोग बेटते हैं आभी में आप लोगों को हमारे स्कूल का जो होस्तेल है होस्तेल को डिखाना चाहता हूँ व जो सीदा घर है वह हमारे स्कूल का होस्तेल है और यह है क्लास्रूम तो फ्रेंस आशका वीट नहीं होगा आशका व्लोग कैसा लगा कोमेंट सेक्शन में ज़रूर बटाएगा और ऐसी वीडियो नहीं नहीं आने वाला है प्लीज सब्सक्राइब दो चैनल एंड आई होप कि अच्छा ही लगा होगा और आशके लिए इतना ही तो ब